राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी मंगल में होगे, स्वस्थ होगे, अच्छे होगे। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जो हमारे ग्रंथ हैं, अर्थात जैसे श्रीमद् भागवत महापुराण है या फिर शिव महापुराण है, ये साक्षात भगवान की वांग में स्वरूप है, अर्थात भगवान की बोलने वाला स्वरूप ही है। लोग इनका निरादर कर देते हैं, किसी किसी घर पे ऐसे रखे रहते हैं, इनका बिल्कुल भी निरादर नहीं करना चाहिए। इससे आपके ग्रह भी खराब होते हैं और साथ ही साथ भगवान का क्रोध भी आपको सहना पड़ता है। मैं क्यों ऐसा बोल रही हूँ कि ये भगवान का वांग्मय स्वरूप है, क्योंकि चाहे श्रीमद् भागवत महापुराण हो चाहे शिव महापुराण हो, सब में ये बड़े बड़े अक्षरों में आया है कि जो ग्रंथ हैं, जो पुराण है, वो भगवान के वांग्मय स्वरूप ही हैं। एक भगवान के अनन्य भक्त थे जिनका नाम था भगवती। भगवती बड़े छोटे से थे। जब भगवती छोटे थे, अराउंड चार से पाँच साल के होंगे, तो भगवती के जो पिताजी थे वो पुजारी हुआ करते थे। भगवती की पुजारी भगवती के पिताजी पुजारी हुआ करते थे। वो अपने मंदिर में जाके नित्य पूजा करते थे, बड़े बड़े वेद पुराण भगवान को सुनाते थे। भगवती इसको नित्य देखते थे। एक दिन भगवती क्या करते हैं, उनको उनकी आ, माता जी ने क ख ग घ सिखाया होता है। भगवती भगवती अपने पिताजी के साथ जाते हैं। पिताजी वेद पुराण भगवान को सुना रहे होते हैं, मंदिर में वेदों का अखंड पाठ कर रहे होते हैं, पुराणों का अखंड पाठ कर रहे होते हैं। तभी भगवती के पिताजी देखते हैं कि भगवती क्या कर रहा है। भगवती भगवान को सुना रहा है, आ से अनार, बड़े आ से आम, छोटे ई से इमली, बड़ी से ईख। इनके पिताजी बड़े अचंभित हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। अगले दिन जब भगवती के जो पिताजी होते हैं, दिन जब भगवती के पिताजी आ, सुना रहे होते हैं भगवान को पुराण, तो वो क्या देखते हैं कि जो भगवती है वो अपनी आगे की कहानी सुना रहा है, अर्थात वो भी भगवान को सुना रहा है, का से कबूतर, खा से खरगोश। अब भगवती के पिताजी से रहा नहीं जाता। भगवती के पिता ने देखा कि उनका पुत्र ये क्या कर रहा है, तो उन्होंने भगवती से पूछ लिया, अरे पुत्र तुम ये क्या कर रहे हो, बेटे तू ये क्या कर रहे हो? तो भगवती ने बोला कि पिताजी जो आप कर रहे हो वही तो मैं कर रहा हूं। भगवती के पिताजी ने बोला कि बेटा मैं तो भगवान को वेद सुना रहा हूं, मैं भगवान को पुराण सुना रहा हूं, आरती के बाद जो मंत्र बोले जाते हैं वो स्तोत्र सुना रहा हूं, आप क्या कर रहे हो? तो भगवती ने बोला कि आप तो भगवान को बने बनाए वेद सुना रहे हो, क्या पता भगवान को वो पसंद आए ना आए, आप तो बने बनाए श्लोक सुना रहे हो, आप तो बने बनाए पुराण सुना रहे हो, जो भगवान को पसंद आए या ना आए इसकी कोई गारंटी नहीं है। अरे मैं तो भगवान को वेद बनाने के लिए, वेद में श्लोक बनाने के लिए, पुराण लिखने के लिए जितने भी शब्दों की आवश्यकता होती है, मैं वो सारे शब्द ही भगवान को समर्पित कर रहा हूँ। भगवान को जो बनाना है, जैसा बनाना है, भगवान स्वतः ही बना ले, ऐसी भगवती थे। तो नित्य प्रतिदिन उनका नियम था। भगवती जी बड़े हो गए और जब भगवती जी बड़े हो गए तो उनके पिताजी ने उनकी शादी करा दी। और जब उनके पिताजी ने उनकी शादी करा दी तो भगवती का एक ही नियम था, वो हमेशा भागवत लेकर बैठे रहते थे, भगवान के नाम का गुणगान करते रहते थे। हमेशा कभी शिव महापुराण लेके बैठे रहते थे, भगवान के नाम का गुणगान करते रहते थे। जब तक पिताजी थे, पिताजी ने बहुत समझाया, अरे भगवती अब तू गृहस्थ जीवन में चला गया है, थोड़े बहुत पैसे कमा, ऐसे कब तक गुजारा चलेगा। जब तक पिता पिताजी थे उन्होंने भगवती का घर चलाया। पिताजी के जाने के तत्पश्चात उनकी जो धर्म पत्नी थी उन्होंने भगवती का घर चलाया। और जब माता पिता दोनों चले गए तो भगवती और भगवती की जो पत्नी थी वो घर में रह गए। अब भगवती के तीन बच्चे भी हो चुके थे, लेकिन भगवती का एक ही कार्य जो अजगर का होता है, वो बस खाते थे, पीते थे और भगवान के नाम का गुणगान करते मिलते थे। जो मिल जाता था वही खाते थे, ना क्रोध करते थे ना कार्य करते थे, केवल भगवान के नाम का ही गुणगान करते रहते थे। एक बार की बात है कि उनके घर में साधु संतों का आगमन हुआ। उनके गाँव में साधु संत आए, तो जो साधु संत होते हैं वो हमेशा वैष्णव लोगों के घर का ही भोजन प्रेफर करते हैं, वैष्णव लोगों के घर का ही भोजन पान करते हैं। उन्होंने गांव वालों से बोला कि यहाँ पर कोई वैष्णव है जो हमेशा भगवान का पूजा पाठ करता रहता हो, जिसका घर पवित्र से भी ज्यादा पवित्र हो। तो उन सबको भगवती का याद आ गया कि भगवती कोई कार्य तो करता नहीं है, जब देखो भगवान के नाम का गुणगान करता रहता है। उन सभी गांव वासियों ने साधु संतों को भगवती के घर पे भेज दिया। अब जब साधु संत भगवती के घर पे आ गए और उन्होंने दरवाजा बजाया तो भगवती की जो स्त्री थी, भगवती की जो घरवाली थी, भगवती की जो वाइफ थी, उसने दरवाजा खोला और साधु संतों का सत्कार किया, उन्हें बुलाया, अंदर बुला के बिठाया। साधु संतों ने कहा कि आज रात्रि को हम यहाँ पे विश्राम करेंगे और यहीं पे भोजन का पान करेंगे। जब साधु संतों के मुख से भगवती की धर्मपत्नी ने ऐसा सुना कि आज साधु संत यहीं पर विश्राम करेंगे और यहीं पर भोजन का पान करेंगे, तो उन्होंने साधु संतों से क्षमा याचना मांगी कि हे साधु संत, कहते हैं कि साधुओं का आगमन घर में बहुत पवित्र माना जाता है, पुण्यदायी माना जाता है, लेकिन मैं आपसे हाथ जोड़कर माफी मांगती हूँ, हमारे घर पे अन्न का एक दाना भी नहीं है, मैं आपको क्या खिलाऊंगी मुझे खुद भी नहीं समझ में आ रहा। जब साधु संतों ने ऐसा सुना तो साधु संत उसको आशीर्वाद दे के चले गए कि चलो बेटी कोई बात नहीं, अगर आपके घर पे कोई अन्न का दाना नहीं है तो हम आपसे रुष्ट नहीं है, हम आपसे नाराज नहीं है, भगवान आपका भला करे, ऐसा कह के साधु संत चले गए। अब तो भगवती की जो पत्नी थी उसका जो गुस्सा था वो सातवें आसमान पे था। क्यों? अरे जब साधु संत दरवाजे पे आए, भारत वो देश है यहाँ पे बोला जाता है अतिथि देवो भव, और अतिथि में भी अगर साधु संत आए और उनका हम कुछ मान सम्मान आदर सत्कार ना कर पाए तो सोचिए कितना गुस्सा आएगा। अब भगवती की जो धर्म पत्नी थी उसको बहुत ज़्यादा क्रोध आ गया था। वो भगवती के पास गई। भगवती उस समय उस समय भागवत का पाठ पढ़ रहा था। भगवती से उन्होंने भागवत ली और भागवत के दो पन्ने फाड़ दिए और भागवत को फेंक दिया और बोला कि जब भगवती से बोला कि अब तुम इस घर से निकल जाओ, इस घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। अरे मैं पाल रही हूँ, काम मैं कर रही हूँ, इस घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं है, जाओ इस घर से निकल जाओ। भगवती को बड़ा दुख हुआ। भगवती को ये दुख नहीं हुआ कि मेरी पत्नी ने मुझे घर से निकाल दिया। भगवती को लगा कि अभी ये तो थोड़ी देर के लिए गुस्सा है, शांत हो जाएगा। स्त्रियों का स्वभाव होता है कि स्त्रियों को गुस्सा आ ही जाता है अगर किसी का आदर सत्कार ना कर पाए। लेकिन भगवती को दुख था कि भागवत के दो पन्ने फट गए कि अरे भागवत तो भगवान की वांग्मयी मूर्ति है, साक्षात भगवान का स्वरूप माना जाता है भागवत को, भागवत के पन्ने फट गए। भगवती की आंखों में आंसू आ गए। भगवती उन दो फटे हुए पन्नों को उठाया, भागवत को उठाया और एक पीपल की नदी के पास, पीपल के पास पहुंच गया। वहां पे यमुना जी बह रही थी, पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गया और सोचने लग गया कि आज भगवान के, मैं भगवान का नाम ले रहा था, भगवान को कितना दुख हुआ होगा, भगवान के नाम के दो पन्ने फट गए, बड़ा दुख हुआ। उसको अपना दुख नहीं था कि मेरी धर्मपत्नी ने मुझे घर से निकाल दिया, मेरी धर्मपत्नी ने मुझे इतना भरा बुला कहा, उसमें तो भागवत महापुराण के दो पन्ने फट गए हैं, उसको उसका दुख था। और ये सारी लीला मेरे प्रभु ऊपर से देख रहे थे। अब जब ये सारी लीला मेरे प्रभु ऊपर से देख रहे थे तो उन्होंने लक्ष्मी जी को बुलाया और लक्ष्मी जी से बोला, हे लक्ष्मी जी ये लो टोकरी, और इस टोकरी में तुम्हारे पास जितने भी जेवर हैं, जितने भी जेवर ये डाल सकते हैं, आप इस टोकरी में सारे डेवर जेवर डाल दो। भगवती माँ लक्ष्मी ने बोला, अरे ऐसे बात क्या होगी? तो कह रहे आप बस देखती रहिए, लेकिन अभी ये टोकरी अपने जेवर जायदाद से, सोना चांदी हीरे मोती से भर दो। माँ लक्ष्मी का तो बाएं हाथ का काम था, उन्होंने अपना हाथ ऐसे करा और एक टोकरी भर दी। अब एक व्यापारी का मन, व्यापारी का भेष बनाकर भगवान विष्णु भगवती के घर पे आ गए और जैसे ही भगवती के घर पे आए, दरवाजा बजाया। भगवती की जो धर्मपत्नी थी उसने दरवाजा खोला और जैसे ही भगवान के, भगवान का चेहरा देखा वैसे ही बोली, हाँ क्या है, पहचान नहीं पाई वो भगवान को। व्यापारी का भेष धारण करके आए थे, भगवान कुछ बोल नहीं रहे थे और जो भगवती की धर्म पत्नी थी आज वो वैसे ही नाराज थी। भगवान ने टोकरी उतारी और टोकरी उतार के रख दी और उसमें अनेकों प्रकार के हीरे जवाहरात मोती थे। अब भगवती की पत्नी ने बोला, अरे ये काला काला व्यक्ति है कौन? मुझे लगता है ये कोई चोर है जो चोरी करके लेके आ गया है। अभी राजा के दरबार से बहुत सारे लोग आएंगे और इस चोर को पकड़ लेंगे और साथ ही के साथ मुझे भी पकड़ लेंगे, क्योंकि इस तो शकल से भी चोर लग रहा है और इतने सारे हीरे जवाहरात लेकर कहाँ घूम रहा है। और भगवान तो चोर है ही। बताओ आप में से कितने लोगों का दिल चुराया है? मेरा दिल तो कितने साल पहले ही भगवान ने चुरा लिया था। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनका बांके बिहारी ने दिल चुराया हुआ है, मुझे कमेंट करके बताओ। भगवान कुछ बोले नहीं, भगवान ने बिना बोले ही इशारों में बोला कि एक कॉपी पेन ला दो। और वो भगवती की जो धर्मपत्नी थी वो भगवान की बातों को समझ गई और वो एक कॉपी पेन लेके आ गई। तो भगवान ने उस कॉपी पेन से उसमें लिख दिया कि मैं भगवती का, मैं आपका भगवती हमारे यहाँ पे काम करता था, मैं भगवती का मालिक हूँ, आज तक की उसकी कमाई यहाँ पे देके जा रहा हूँ क्योंकि वो आज नौकरी पर नहीं आया हूँ। और नीचे भगवान ने अपने हस्ताक्षर कर दिए और हस्ताक्षर में लिख दिया श्याम सुंदर। अब भगवती की धर्मपत्नी सोच में लग गई कि आखिर भगवती जाते कब थे? अरे सुबह तो वो मेरे साथ ही रहते थे। अच्छा ऐसा होता होगा कि जब मैं साढ़े नौ बजे, जब मैं नौ बजे जाती थी तो वो नौ, साढ़े नौ बजे जाते होंगे और मैं छः बजे से पहले आ जाती थी सभी के घरों पे काम करके, और वो साढ़े पाँच बजे आ जाते होंगे। लेकिन इतना सारा पैसा, अच्छा उन्होंने ओवर टाइम किया होगा। हम लोग सभी लोग सो जाते थे और वो शाम को भी रात को भी जॉब पे जाते थे। अरे मैंने तो उनको कितना भरा बुला कह दिया, कितना बुरा कह दिया, और ये देखिए ये तो कितना पैसा कमा लिया इन्होंने। और भला हो इस मालिक का जो बेईमान नहीं निकला। मेरे पति तो इतने सीधे हैं कि अपनी कमाई भी मालिक को दे के आ गए। भला करे ऐसे मालिक का। भगवान उसको, भगवान भगवती की धर्मपत्नी को टोकरी दे के चले गए। अब भगवती की जो धर्मपत्नी थी उसने टोकरी में से कुछ सोने के सिक्के निकाले और सोने के सिक्के लेकर, लेकर चली गई सुनार के पास। अब सुनार ने जब वो सोने के सिक्के देखे, सुनार से बोली कि आप ही सोने के सिक्के ले लीजिए और इनका जो भी मूल्य बनता है वो मूल्य आप मुझे दे दीजिए। सुनार ने जब वो सोने के सिक्के देखे तो सुनार की जो आंखें थी वो चकरा गई। जब सुनार की आंखें चकरा गई कि आज तक मैंने ऐसा सोना देखा ही नहीं है। अरे देवी आपको जो भी मूल्य चाहिए इसका, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, पांच लाख, आप वो मूल्य बोल ले लीजिए। अब भगवती की धर्मपत्नी सोची, अरे ऐसे सिक्के तो मेरे यहाँ पे भरे पड़े हैं, न जाने कितने हीरे जवाहरात मोती हैं मेरे यहाँ पे। तो भगवती ने उनसे कुछ पैसे लिए और एक छोटा हाथी नहीं होता टेम्पू, एसी लो, टीवी लो, बेड लो और राशन का घर का सामान पूरा छोटा हाथी भर के सामान लेके आ गई और पूरा सामान घर में सेट कर दिया और पूरे घर में आज दीप प्रज्वलन कर दिया, क्योंकि उसको पूरा नियम पता था कि चाहे कुछ भी हो जाए, बेशक भगवती से मेरी लड़ाई हो गई है और मैंने भगवती को घर से भगा दिया है, लेकिन भगवती का एक नियम है, मेरे प्रभु आएंगे जरूर, भगवती आएंगे जरूर। क्यों? क्योंकि वो शाम को जब तक संध्या वंदन नहीं कर लेते तब तक वो अन्य जल ग्रहण नहीं करते थे और शाम को संध्या वंदन करने वो अवश्य आएंगे। और जैसे ही भगवती अपनी गली में घुसा वैसे ही उसको दिखा कि उसके घर में चारों तरफ से उजाला आ रहा है। अरे महाराज, जिसके घर से कभी अंधकार दूर नहीं हुआ उसके घर पे उजाला आ रहा था। भगवती देखता रह गया, उसने गली के उधर उधर देखा, अरे कहीं ऐसा तो नहीं है मैं दूसरे घर में आ गया हूँ। लेकिन भगवती डरते डरते उस घर में गया। जैसे ही बैल बजाई, पत्नी धर्म पत्नी आरती की थाली लेकर तैयार, उन्होंने आरती करी और भगवती को सारी कथा बताई कि आज आपके मालिक आए थे, वो बोल नहीं रहे थे कुछ, हाँ, और वो इतना सारा सामान देके गए थे। अरे आप तो बहुत ज़्यादा बेकार हो, आपने तो आज तक आपने नहीं बताया कि आप इतना काम करते हो, आपने कुछ बोला क्यों नहीं? जब उन्होंने ये बोला कि आज आपके मालिक आए थे, तो भगवती ने बोला, उन्होंने कुछ बोला? कि नहीं, उन्होंने कुछ बोला नहीं, केवल एक ये लेटर लिख के गए हैं, एक पर्ची कॉपी पे कुछ लिख के गए हैं। उन्होंने भगवती ने बोला कि जल्दी से वो कॉपी पेन ला के मुझे दो। और जल्दी से जैसे ही भगवती की धर्म पत्नी ने कॉपी पेन ला के दिया, महाराज भगवती की आंखों से, नेत्रों से आंसू छर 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 करके निकलने लगे। भगवती की आंखों से, नेत्रों से आंसू निकलने लग गए, क्योंकि उसमें हर एक अक्षर में लिखा हुआ था श्याम सुंदर, जय कन्हैया, हरि बोल, राधे राधे। हर एक अक्षर में भगवान के नाम का अक्षर प्रतीत हो रहा था। वो भगवती अपनी पत्नी के चरणों में गिर गया, बोलने लग गया कि मैंने आजीवन भगवान की पूजा पाठ करी है, लेकिन महाराज आज तक मुझे भगवान के दर्शन नहीं हुए और आज तुम्हें श्याम सुंदर के दर्शन हो गए, मेरे से बड़ी धन्यवान तो तुम हो देवी। देवी ने भगवती को उठाया और दोनों भगवान के श्री हरि चरणों में प्रणाम करने लगे और भगवान से पूछने लगे कि आप एक बार आकर हमारी संशय, हमारी समाधान तो कीजिए कि आखिर आप कुछ बोले क्यों नहीं, आपने कुछ बोला क्यों नहीं हमारे पास आके।
भगवान ने उनकी संशय, उनका दिमाग घुमाया, उनको जवाब दिया। भगवान की जो प्रतिमा थी उससे जवाब आया कि आपने भागवत के जो दो पन्ने फाड़े थे, पूरी भागवत मेरा ही स्वरूप है। भागवत का कोई पन्ना मेरी आंख है, कोई पन्ना मेरी नाक है, कोई पन्ना मेरे कान है, कोई मेरे हाथ है, कोई उंगली है, कोई पैर है। और आपने भागवत के जो दो पन्ने फाड़े थे महाराज, वो मेरी जीवा थी, वो मेरी जीव थी। और जिस इंसान की जीव कट जाती है वो बोलने लायक नहीं रहता। इसलिए बोले जाता है कि जो ग्रंथ होते हैं उनका आदर सत्कार करो। जो भागवत है वो साक्षात भगवान का वांग्मय स्वरूप है। कैसी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल हरीबोल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। राधे राधे, हरे कृष्णा, हरि बोल।